नमस्ते छात्रों, आज हम इस वीडियो में विक्रमशिला विश्वविद्यालय के बारे में जानकारी प्राप्त करेंगे। तो देखिएगा विक्रमशिला विक्रमशिला विश्वविद्यालय कहाँ स्थित है, इसकी स्थापना किसने की, क्यों की, इन सभी प्रश्नों के उत्तर आपको इस वीडियो में मिलेंगे। और यदि आप लोगों ने हमारे YouTube channel India old age को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाएँ ताकि आपको नए नोटिफिकेशन मिले और आप इतिहास विषय से संबंधित जानकारी प्राप्त कर सकें। ठीक है, तो हम जो भी वीडियो बना रहे हैं वो सारे के सारे एग्जाम की दृष्टि से बहुत ही महत्वपूर्ण होते हैं, अतः आप वीडियो को ध्यान से देखिएगा और यदि कोई गलती या फिर कोई कमी हमारे वीडियो में आपको दिखे तो कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं, आप हमें सुझाव दे सकते हैं। ठीक है, तो चलिए पढ़ते हैं विक्रमशिला विश्वविद्यालय। प्राचीन इतिहास तथा संस्कृति के प्रमुख स्थल विक्रमशिला। ठीक है, तो बिहार प्रांत के भागलपुर जिले में स्थित विक्रमशिला प्राचीन भारत का सुप्रसिद्ध शिक्षा केंद्र था। इसकी स्थिति भागलपुर में 24 मील पूर्व की ओर पत्थरघाट पहाड़ी पर बताई गई है, जहां से प्राचीन काल के विस्तृत खंडर प्राप्त होते हैं। बंगाल के पाल नरेश धर्मपाल ने 8वीं शताब्दी ईस्वी में इस प्रसिद्ध बौद्ध महाविद्यालय की नींव डाली थी। यहाँ पर लगभग 160 विहार थे, जिनमें अनेक विशाल प्रकोष्ठ बने हुए थे। विद्यालय में 100 शिक्षकों की व्यवस्था थी। नालंदा की भांति विक्रमशिला विश्वविद्यालय भी बौद्ध संसार में सर्वत्र सम्मान की दृष्टि से देखा जाता था। तो नालंदा विश्वविद्यालय के बारे में, तक्षशिला विश्वविद्यालय के बारे में हम पहले पढ़ चुके हैं, तो आप प्लेलिस्ट में जाके इनको देख सकते हैं। इस महाविद्यालय के अनेक सुप्रसिद्ध विद्वानों में दीपांकर श्रीज्ञान अति प्रमुख थे। ये ओदंतपुरी के विद्यालय के छात्र थे और विक्रमशिला के आचार्य थे। ग्यारहवीं शताब्दी में तिब्बत के राजा के निमंत्रण पर ये वहाँ वहाँ पर गए थे। तिब्बत में बौद्ध धर्म के प्रचार प्रसार में इनका योगदान बहुत महत्वपूर्ण समझा जाता है। विक्रमशिला विश्वविद्यालय बौद्ध धर्म की वज्रयान शाखा का प्रमुख केंद्र था। यहाँ न्याय, तत्वज्ञान एवं व्याकरण की शिक्षा दी जाती थी। बारहवीं शताब्दी में यह विश्वविद्यालय एक विराट शिक्षा संस्था के रूप में प्रसिद्ध था। इस समय में यहाँ पर तीन सहस्त्र विद्यार्थियों की शिक्षा के लिए समुचित व्यवस्था थी। संस्था का एक प्रधान अध्यक्ष तथा छह विद्वानों की एक समिति मिलाकर विद्यालय की परीक्षा, शिक्षा, अनुशासन आदि का प्रबंध करती थी। 1203 ईस्वी में मुसलमानों ने जब बिहार पर आक्रमण किया तब नालंदा की भांति विक्रमशिला को भी उन्होंने पूर्ण रूपेण नष्ट भ्रष्ट कर दिया था। बख्तियार खिलजी ने 1202 या 1203 ईस्वी में विक्रमशिला महाविहार को नष्ट कर दिया था। यहाँ के विशाल पुस्तकालय को आग के हवाले कर दिया था। उस समय यहाँ पर 160 विहार थे जहाँ विद्यार्थी अध्ययनरत थे।
इस प्रकार यह महान विश्वविद्यालय जो उस समय एशिया भर में विख्यात था, खंडहरों के रूप में परिणत हो गया। नालंदा विश्वविद्यालय हो या विक्रमशिला, ये भारत देश की धरोहर थी। भारत के आन बान और शान थे। ये वो गौरव को महसूस करवाती हैं जो भारतीयों को पूर्वजों ने उनके लिए बनवाया था, जिसे मुस्लिम आक्रमणकारियों ने नष्ट कर दिया। ये इस देश की विडंबना ही विडंबना, ये इस देश की विडंबना ही है या विडंबना कहा जाएगा। आज इस देश के लोग सेक्युलर बनकर सेक्युलर बनकर मुसलमानों को भाई मानते हैं, जबकि मुसलमानों के, जबकि मुस्लिमों ने भारत की धरती को क्षति ही पहुंचाई है। देश भर में बहुत सारे मंदिर हैं जो इस देश की धरोहर थी, उससे तोड़कर मस्जिद बनवा डाला। देश के गौरव के रूप में मौजूद नालंदा विश्वविद्यालय, विक्रमशिला विश्वविद्यालय को नष्ट कर दिया गया। अगर ये नष्ट नहीं किया गया होता तो आज भारत ज्ञान, विज्ञान, कला, संस्कृति हर क्षेत्र में दुनिया को लोहा मनवा रहा होता। भारत आज भी इस ज्ञान, विज्ञान, कला, संस्कृति क्षेत्र में दुनिया की सबसे पुरानी सभ्यता का प्रतीक है। विक्रमशिला विश्वविद्यालय का इतिहास। विक्रमशिला के महाविहार की स्थापना नरेश धर्मपाल ने, जो 775 से 800 ईस्वी में था, ने करवाई थी। उसने यहाँ मंदिर तथा मठ बनवाए और उन्हें उदारतापूर्वक अनुदान दिया। यहाँ 160 विहार तथा व्याख्यान के लिए अनेक कक्ष बने हुए थे। धर्मपाल के उत्तराधिकारी तेरहवीं शताब्दी तक इसे राजकीय संरक्षण प्रदान करते रहे। परिणाम स्वरूप विक्रमशिला लगभग चार शताब्दियों से भी अधिक समय तक अंतर्राष्ट्रीय विश्वविद्यालय बना रहा। विक्रमशिला विश्वविद्यालय में छह महाविद्यालय थे। प्रत्येक में एक केंद्रीय कक्ष तथा 108 अध्यापक थे। केंद्रीय कक्ष को विज्ञान महा, विज्ञान भवन कहा जाता था। प्रत्येक महाविद्यालय में एक प्रवेश द्वार होता था तथा प्रत्येक प्रवेश द्वार पर एक एक द्वार पंडित बैठता था। द्वार पंडित द्वारा परीक्षण किए जाने के बाद ही किसी विद्यार्थी का महाविद्यालय में प्रवेश संभव था। कनक के शासनकाल में निम्नलिखित द्वार पंडितों के नाम हमें मिलते हैं। पूर्व द्वार आचार्य रत्नाकर शांति, पश्चिमी द्वार वागीश्वर कीर्ति वाराण वाराणसी, उत्तर द्वार नरोप, दक्षिण द्वार प्रज्ञाकरमति प्रज्ञाकरमति, प्रथम केंद्रीय द्वार रत्नवज्र कश्मीरी, द्वितीय केंद्रीय द्वार ज्ञान श्रीमित्र गौड़ीय। ठीक है। विश्वविद्यालय में अध्ययन के विशेष विषय व्याकरण, तर्कशास्त्र, मीमांसा, तंत्र, विधिवाद आदि थे। इस प्रकार यहाँ का पाठ्यक्रम नालंदा के समान विस्तृत नहीं था। आचार्यों में दीपंकर श्री ज्ञान का नाम सर्वाधिक उल्लेखनीय है, जो इस विश्वविद्यालय के कुलपति थे।
वे हीनयान, महायान, वैशेषिक तर्कशास्त्र के विद्वान और तिब्बती बौद्ध धर्म के महान लेखक थे। ग्यारहवीं शताब्दी में तिब्बती नरेश चनचुब के नियंत्रण पर वे तिब्बत गए, जहां उन्होंने बौद्ध धर्म के सुधार में महत्वपूर्ण योगदान दिया। तिब्बती स्रोतों में उन्हें 200 ग्रंथों की रचना का श्रेय प्रदान किया गया है। बारहवीं शताब्दी में उभयंकर गुप्त यहाँ के आचार्य थे। वे तंत्रवाद के महापंडित थे। तिब्बती तथा संस्कृत में उन्होंने कई ग्रंथ लिखे। अन्य विद्वानों में ज्ञानपाद, वैरोचन, रक्षित, जेतारी, रत्नाकर, शांति, ज्ञानश्री, मित्र, रजन वज्र, रत्न वज्र, तथागत, रक्षित आदि के नाम प्रसिद्ध हैं। बारहवीं शताब्दी में तीन हजार विद्यार्थी यहाँ शिक्षण ग्रहण करने आते थे। इनमें अधिकांश तिब्बत के थे। तिब्बती छात्रों के आवास के लिए विश्वविद्यालय में एक विशिष्ट अतिथि गृह बनवाया गया था। यहाँ एक संपन्न तथा विशा विशालकाय पुस्तकालय भी था। विश्वविद्यालय का प्रबंध चलाने के लिए मुख्य संघाध्यक्ष की देखरेख में एक परिषद थी, जिसके सदस्य विभिन्न प्रशासनिक कार्यों जैसे नवागंतुकों को दीक्षित करने, नौकरों की व्यवस्था तथा उनकी देखभाल, खाद्य सामग्री तथा ईंधन की आपूर्ति, मठ के कार्यों का आवंटन आदि को संपन्न किया करते थे। शैक्षणिक व्यवस्था छह द्वार पंडितों की समिति द्वारा ही संचालित होती थी। इस समिति का भी एक अध्यक्ष होता था। कालांतर में विक्रमशिला विश्वविद्यालय की प्रशासनिक परिषद ही नालंदा विश्वविद्यालय के कार्यों की देखरेख करने के लिए विक्रमशिला के आचार्यों को नियुक्त किया करते थे। विक्रमशिला विश्वविद्यालय के पाठ्यक्रम की अवधि के विषय में ज़्यादा जानकारी प्राप्त नहीं होती है। मात्र ये पता चलता है कि यहाँ के स्नातकों को अध्ययनोपरांत पाल शासकों द्वारा उपाधियां प्रदान की जाती थी। संभव है वहाँ आजकल की भांति दीक्षांत समारोहों का आयोजन भी किया जाता था, जिसमें समकालीन पाल शासक कुलाधिपति की हैसियत से उपस्थित होते थे। तिब्बती स्रोतों से पता चलता है कि जेतारी तथा रत्नवज्र ने पाल राजाओं महिपाल तथा कनक के हाथों से उपाधियां प्राप्त की थी। स्नातकों को पंडित की उपाधि दी जाती थी। महापंडित, उपाध्याय, आचार्य क्रमशः उच्चतर उपाधियां थी। इस प्रकार विक्रमशिला ग्यारहवीं बारहवीं शताब्दी में भारत का सर्वाधिक संपन्न, सुसंगठित तथा प्रतिष्ठित विश्वविद्यालय था। नालंदा के ही समान इस विश्वविद्यालय का मुख्य कार्य तिब्बत में भारतीय सभ्यता का प्रचार प्रसार करना था। 1203 ईस्वी में मुस्लिम आक्रांता बख्तियार खिलजी ने विक्रमशिला विश्वविद्यालय को दुर्ग के भ्रम में विध्वस्त कर दिया। भिक्षुओं की सामूहिक हत्या कर दी गई तथा ग्रंथों को जला दिया गया। इस समय विश्वविद्यालय के कुलपति शाक्य श्री भद्र थे। वे अपने कुछ अनुयायियों के साथ किसी प्रकार बचकर तिब्बत भाग गए। इस प्रकार गौरवशाली शिक्षण संस्थान का अंत दुखद रहा। विक्रमशिला के अलावा पाल नरेश रामपाल के समय ग्यारहवीं बारहवीं शताब्दी में ओदंतपुरी तथा जगदल में भी शिक्षण केंद्र स्थापित करवाए गए थे। जगदल विश्वविद्यालय तंत्रयान शिक्षा का प्रसिद्ध केंद्र था, जहां अनेक विद्वानों का प्रादुर्भाव हुआ। इनमें विभूति चंद्र, दानशील, मोक्षाकार गुप्त आदि प्रसिद्ध तांत्रिक बौद्ध विद्वान थे। उन्होंने ही उन्होंने की ग्रंथों का तिब्बती भाषा में अनुवाद उन्होंने ग्रंथों का तिब्बती भाषा में अनुवाद किया तथा इस प्रकार तिब्बती बौद्ध धर्म के विकास में उनका उल्लेखनीय योगदान रहा। तो देखिएगा, इस वीडियो में हमने विक्रमशिला विश्वविद्यालय के बारे में जानकारी प्राप्त की। इसी प्रकार आपको और भी इतिहास विषय से संबंधित महत्वपूर्ण जानकारी मिलती रहेगी, तो बने रहें YouTube channel India old age पे।